हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr. Naveen Ailawadi आज आपके सामने पपाया यानी कि पपीता के फ़ायदे के ऊपर एक वीडियो लेकर के आया हूँ। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो, पपाया यानी कि पपीता खाने के फ़ायदे। ये एक बहुत बड़ा बेरी फ्रूट होता है और इसका साइज़ लगभग 15 से 45 सेंटीमीटर तक होता है, ठीक है। जब ये पक जाता है तो ये सॉफ्ट हो जाता है और जब ये कच्चा होता है तो ये बाहर से हार्ड रहता है। जब पक जाता है सॉफ्ट हो जाता है और येलो हो जाता है। इसके तीन पार्ट होते हैं, बाहर स्किन होती है, फिर इसका पल्प होता है जो येलो कलर का फ्लैश होता है, और अंदर एक कैविटी होती है, गुफा होती है जिसमें ब्लैक कलर के सीड्स रहते हैं। अगर हम बात करें इसके फ़ायदों की, तो इसकी जो स्किन होती है और इसका जो पल्प है और इसके जो सीड्स हैं, तीनों में ही फाइटोकेमिकल्स और कैरोटीनॉइड्स होते हैं जो कि एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, डिटॉक्स करते हैं बॉडी को, ठीक है, और बॉडी की इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं। <clears throat> अगर हम बात कर लें इसमें कितनी कैलोरी होती हैं, तो अगर हम 100 ग्राम पपीते की बात करें तो उसमें 43 यानी कि 43 किलो कैलोरीज होती हैं। इसमें कार्बोहाइड्रेट कंटेंट हाई होता है, फाइबर कंटेंट होता है और फैट और प्रोटीन लो होता है, ठीक है। फाइबर कंटेंट हाई होने की वजह से ये कॉन्स्टिपेशन दूर करता है, ठीक है, कब्जी नहीं होती है अगर आप रेगुलर रूप से फाइ-, फाइबर्स इसमें लेते हैं तो। इसके अलावा इसमें विटामिन्स भी प्रचुर मात्रा में होते हैं। अगर हम विटामिन्स की बात करें तो vitamin A, vitamin B one, B two, B three, B five, B nine, vitamin C. Vitamin C भी एक बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट होता है जो बॉडी की इम्यूनिटी को बढ़ाता है, बॉडी को डिटॉक्स करता है। इसके अलावा विटामिन ई इसमें होता है जो कि आपकी स्किन और हेयर के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा इसमें होता है विटामिन के जो कि ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है बॉडी में, ठीक है, और खून को बहने से रोकता है। तो विटामिन के की कमी हो जाए तो बहुत सारे ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स भी हो जाते हैं, तो ये उनको रोकता है। इसके अलावा इसमें कैल्शियम प्रचुर मात्रा में होता है जो कि आपके बोन्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इसमें आयरन होता है जो कि एनीमिया नहीं होने देता, खून की कमी नहीं होने देता। इसके अलावा मैग्नीशियम, मैंगनीज, फास्फोरस, ठीक है, ये इसमें प्रचुर मात्रा में होते हैं जो कि बॉडी में बहुत सारे मेटाबॉलिज्म होती है बॉडी में जिसके लिए ये रिक्वायर्ड होते हैं, ठीक है। तो बॉडी ठीक तरीके से काम करती रहे, सेल्स ठीक तरीके से फंक्शन करती रहे, तो सारे ये विटामिन उसमें काम आते हैं। अगर हम वाटर कंटेंट की बात करें तो 100 ग्राम अगर पपीता की बात करें तो उसमें 88 ग्राम जो होता है यानी कि 88% वाटर होता है। तो ये पानी की कमी को दूर करता है, डिहाइड्रेशन को कम करता है और गर्मियों के लिए एक बहुत अच्छा फ्रूट ये माना गया है। इसमें फोलेट भी प्रचुर मात्रा में होता है जो कि प्रेग्नेंट फीमेल्स के लिए उपयोगी है और बच्चों के लिए उपयोगी है, और ब्रेन के डेवलपमेंट जो बच्चों का होता है उसमें फोलेट काम आता है, <clears throat> ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि इसको कैसे हम आ, इसको यूज़ कर सकते हैं। इसको पका हुआ फल के रूप में आप यूज़ कर सकते हैं छिलका उतार के, जो कि मोस्ट कॉमन इसका प्रयोग होता है वर्ल्ड वाइड। इसके अलावा कुकिंग में ये यूज़ होता है, इससे कुजिन बनते हैं, कई सारे खाने बनते हैं, डिशेस बनती हैं, ठीक है, इससे मिठाइयाँ बनती हैं, ठीक है। अब इसकी पत्तियों की बात करें तो इसकी पत्तियाँ भी बहुत उपयोगी हैं। तो ऐसा कहा जाता है कि मलेरिया और डेंगू में जब प्लेटलेट कम हो जाती हैं तो इनकी जो पत्तियाँ होती हैं उसकी टैबलेट भी बनती हैं, जूस भी बनता है, कच्ची भी लोग खाते हैं, तो ये प्लेटलेट बढ़ाने में भी उपयोगी होता है, ठीक है। और पूरे वर्ल्ड में जितना भी पपाया आता है उसमें एक मेजर कंट्रीब्यूशन होता है इंडिया का, लगभग 40% कंट्रीब्यूशन इंडिया से जाता है। जो भी पूरे वर्ल्ड की खपत है पपीते की, तो 40% खपत इंडिया पूरी करता है। इसके बाद अगर बात करें कि ये डायबिटीज़ में कितना सेफ़ है, तो ये कंपैरेटिवली डायबिटीज़ में भी सेफ़ है, क्योंकि इसमें जो शुगर कंटेंट होती है as compare to other fruits वो कम होती है, तो डायबिटिक पेशेंट भी इसको ले सकते हैं सेफली, ठीक है। इसके बाद बात करें कि किडनी के पेशेंट ले सकते हैं नहीं ले सकते, उसमें पोटेशियम कंटेंट भी इतना हाई नहीं होता, तो किडनी के पेशेंट के लिए भी कंपैरेटिवली अगर हम अदर फ्रूट से कंपेयर करें तो उनमें भी सेफ होता है। और अगर एलर्जी की बात करें तो इससे एलर्जी भी ना के बराबर ही देखने को मिलती है, ठीक है। तो अगर हम समराइज़ करें इस वीडियो को तो हमने देखा कि पपीता के कितने फ़ायदे हैं और नुकसान शायद ही कोई एक आध कोई नुकसान है, अदरवाइज़ फ़ायदे बहुत ज़्यादा है। इसमें विटामिन मिनरल्स प्रचुर मात्रा में होते हैं, इसमें फाइबर्स होते हैं, इसमें फोलेट होता है, इसमें वाटर कंटेंट हाई होता है, तो ये बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो अगर आप <clears throat> आधा पपीता या एक पपीता रोज़ लेते हैं तो आपको कॉन्स्टिपेशन भी नहीं रहेगा, कब्जी भी नहीं रहेगी, बॉडी की इम्यूनिटी आपकी बढ़ेगी, ठीक है, आप कम बीमार पड़ेंगे, ठीक है, बॉडी डिटॉक्स होगी, एंटीऑक्सीडेंट का भी ये काम करता है, ठीक है, पेट डाइजेशन में भी हेल्प करता है और कब्जी भी नहीं रहने देता। तो फ्रेंड्स, पपीता खाने के फ़ायदे और पपीता के उपयोग आज मैंने वीडियो काफ़ी डिटेल में बताया है। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। Thank you, धन्यवाद।